Cross cultural psychology, socialization practices and culture. Socialization practices क्या होती हैं? ये वो प्रोसेस है जिसके ज़रिए हम किसी बच्चे को मुआशरे का एक ज़िम्मेदार शहरी बनाते हैं। उसको वो वाला बिहेवियर, किरदार उसके अंदर नशो नुमा पाता है जिससे वो सोसाइटी में फिट हो सके, अपने काम कर सके और मुआशरे के जो तमाम असूल हैं उनके मुताबिक उसको ज़िंदगी गुजारने का तरीका आ जाए। और सोशलाइजेशन का प्रोसेस जो है वो बच्चे के पैदा होने के बाद उसके छोटे होते से बड़े होने तक थोड़ा थोड़ा करके उसकी उम्र के साथ साथ चलता रहता है। एक उम्र है जिसमें आप बच्चे को किसी ऐसी चीज़ पे जो उसकी उसे समझ नहीं है सज़ा नहीं देंगे या डांटेंगे नहीं या अपनी खफगी का, अपनी नाराज़गी का इजहार नहीं करेंगे, उसके बजाय आप उससे वो चीज़ ले लेंगे कि इससे उसको नुकसान पहुंच सकता है। आप खुद उसकी हिफाजत करेंगे क्योंकि वो करवट लेके गिर सकता है, लेकिन अगर वो बड़ा हो गया है और फिर वो बिला वजह देखे दौड़ रहा है या सीढ़ियों पे कोई शरारत कर रहा है और गिरा है, तो उस वक्त आप कहते हैं कि आपको ये बताया था ना कि हिफाजत करना क्या चीज़ होती है, कैसे चलना है, and so on and so forth. तो सोशलाइजेशन का प्रोसेस एज के साथ चलता है और उसके ज़रिए बच्चा मुआशरे में जीना और ज़िंदगी गुजारना सीखता है। तो इसके ज़रिए मुआशरे की जो इकदार हैं, जो बिहेवियर हैं, वैल्यूज़ हैं, वो उसके अंदर परवान चढ़ती जाती हैं। सारी उम्र का ये प्रोसेस है। हम जब किसी नए कल्चर में जाते हैं वहाँ नई सीखते हैं, जब हम एक नई जॉब अपनाते हैं, कोई नया अपने प्रोफेशन में कोई और मरहला तय करते हैं, या हम ज़िंदगी की ट्रांजिशन करते हैं जैसे शादी के बाद होती है या वालिदैन बनने के बाद होती है, उसमें कुछ ना कुछ आपकी नई तरह की सोशलाइजेशन और लर्निंग का प्रोसेस चल रहा होता है तब जब ज़िंदगी में नए रोल आते हैं। कुछ सोशलाइजेशन प्रोसेसेस तेज़ी से होते हैं यानी एक्सेलरेट करके, और कुछ जो है वो डिले में भी हो सकते हैं कि काफ़ी बड़ा हो गया इस बात की समझ नहीं आई, या बहुत जल्दी उनको बड़ों को सलाम करना या अजनबियों से बचना या बड़ी गैदरिंग और ग्रुप में कोई गेम खेलना और कंपटीशन वाली सिचुएशन है सोशली। तो आप स्कूलों में देखेंगे कि कुछ बच्चे इसमें आगे होंगे और कुछ पीछे होंगे, और कुछ उनको देख के उनके साथ के दूसरे बच्चे सीख रहे होंगे कि अच्छा यूँ बात की जाती है, यूँ सवाल का जवाब दिया जाता है, सवाल पूछने से पहले हाथ किया खड़ा किया जाता है, किसी की चीज़ नहीं उठा के खाते। यू एक्सपेक्ट कि five year old will not come out of the washroom without covering themselves, but you do not expect that from a one year old. तो ये एक्सेलरेट इस तरह नहीं किया जा सकता कि ख़ास उम्र से पहले चीज़ समझ नहीं आती, लेकिन कुछ हद तक हम कुछ चीज़ें पहले सिखा सकते हैं और कुछ ऐसे भी आपको नज़र आएंगे बच्चे जिन्होंने काफ़ी बड़े हो गए होंगे लेकिन वो चीज़ अभी नहीं सीखी। मसलन अपने हाथ से खाना खाना, या घर में कोई आए तो उसके साथ उसको पूछना कि आप कुछ खाएंगे। और कुछ घरों में आप जाएं तो वो बच्चे जो हैं ये मराहिल तय कर चुके होते हैं, वो इंडिपेंडेंट हो चुके होते हैं कई एतबार से, सोशली भी और पर्सनली भी। तो इससे आपको समझ आएगा कि ये तेज़ भी हो सकता है और इसकी कोई एक ख़ास फार्मूला नहीं है। बहरहाल more or less parents and societies agree कि कब बच्चे ने सोशलाइजेशन की क्या क्या चीज़ें सीखनी है, और ये सारी उम्र का प्रोसेस है। तो हम बड़े होके भी किस उम्र में क्या क्या चीज़ हम सोशली सीखते हैं लोगों के साथ ज़िंदगी गुजारने के लिए। इसमें हमारी डायरेक्शन भी चेंज होती है, फैमिली होती है पहले, फिर बड़ा दायरा, फिर उससे बड़ा दायरा। जब ज़िंदगी में अचानक तब्दीली आती है उसमें भी सोशलाइजेशन जो है वो अपना नया रोल प्ले करती है कि आपको नई लर्निंग करनी पड़ती है। और फिर लॉन्ग टर्म कन्वर्जन्स, यानी बहुत अरसा लगता है किसी चीज़ को कई दफ़ा एडजस्ट करने में, समझने में और उसके मुताबिक अपने आप को ढालने में। इसके बारे में हमारे दीन में एक बात मौजूद है कि कोई बच्चा किसी एक दीन पे पैदा नहीं होता, ये उसके माँ बाप हैं जो कि उसको वो बनाते हैं। इसका मतलब है वो फितरत पे पैदा होता है और एक क्रिएटर की तरफ से आया है, उसमें क्रिएटर ने अपनी रूह फूंकी है, तो सब इंसान एक ही चीज़ का मज़हर है। उसके बाद वो जो मुख्तलिफ हो जाते हैं अपने अकायद के हिसाब से, अपने कल्चर के हिसाब से, अपने रवैयों के हिसाब से, उसमें दो चीज़ें होती हैं। एक वो जो उनके जेनेटिक्स में है वो भी निकलेगी, और एक वो जो कि अपनी कल्चर से लर्न कर रहे हैं। तो ये कल्चर का रोल है Socialization Practices में। कुछ जगहों पे माँ बाप तालीम को बड़ी अहमियत देती हैं, कुछ जगहों पे ओबीडियंस को देते हैं। तो इस हिसाब से जो हम कल्चर्स के बारे में जान चुके हैं उन उस पर्सपेक्टिव में ये देखें कि कल्चर्स जब एक दूसरे से फ़र्क होते हैं तो उनकी बच्चे पालने की जो प्रैक्टिस है वो भी फ़र्क हो सकती है। विक्टर ह्यूगो ने जैसे कहा था कि जो एक स्कूल खोलता है वो एक जेल को बंद करता है। तालीम जो है वो सोशलाइज करने में, मॉरल में बहुत आगे लेके जाती है। कल्चर है जो इंसान को दरिंदे से इंसान बनाता है। तो ये कुछ हिस्टोरियंस के और साइंटिस्ट के कॉल है। कुछ कल्चर्स क्लोज होते हैं तो वो दूसरे कल्चर्स के बारे में इतना नहीं जानते, लेकिन जब आप स्टडी करते हैं तो आप ये देखते हैं कि किसी कल्चर में सोशलाइज कैसे किया जा रहा है, उनको रस्म व रिवाज, उनको रहन सहन कैसे सिखाया जा रहा है, और आप अपने कल्चर ग्रुप के रहन सहन, उनके तरीक़ों से बड़ा अटैच्ड होते हैं, उसको बड़ा उसके लिए सेंस ऑफ बिलोंगिंग रखते हैं। और सोशलाइजेशन जो है वो एक आपको इसलिए भी तैयार करती है कि एक ऐसी सोसाइटी जिसमें मुख्तलिफ लोग रहते हैं उसके बारे में कैसे सीखना है कि लोगों के साथ टॉलरेंस कबूल करके, सुलह जोई से, सुलह कुल से, मिलजुल के, हारमोनी से रहना, ये सोशलाइजेशन जो है वो आपको सिखाती है। जिन कल्चर्स में इतना एक्सपोजर नहीं होता अपने से मुख्तलिफ लोगों के, उनको टॉलरेंस सोशलाइजेशन के ज़रिए सिखाई जाएगी। और दूसरे कल्चर का एक्सपोजर, चाहे वो उनका लिटरेचर हो, चाहे वो उनकी किताबें हों, उनकी फिल्में हों, उनके गाने हों, उनकी रस्में हों, उनकी इबादत हों, ये उनको देख के आप अपने नॉलेज में सीख लेते हैं दूसरे कल्चर्स के बारे में। और इस कोर्स का एक बड़ा मकसद ये है कि आप ख़ुद भी दूसरे कल्चर के लोगों की एक्सेप्टेंस और डाइवर्सिटी के साथ जो है वो कंफर्टेबल हो जाएं, उन्हें एक्सेप्ट करें। एक मिसाल है एक ऐसी Socialization Practice की जिसके ज़रिए हम अपने कल्चर में फंक्शन करते हैं। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ किस तरह इंटरेक्ट करना है। कुछ घरों में मैंने सुना कि नहीं जी बेटों के फ्रेंड घर में नहीं आते, और कुछ घरों में ये सुना कि स्कूल ट्रिप पे आपने शहर से बाहर नहीं जाना। ठीक, अब आपकी ने कैसे इंटरेक्ट करना है फैमिली के साथ, बड़े ने आना है तो क्या करना है, छोटों ने आना है तो क्या एक जगह बैठना है, या बुज़ुर्ग एक जगह बैठेंगे और बच्चे खेलने किसी और जगह जाएंगे। मामूली सी बात है, लेकिन ये सोशलाइजेशन का हिस्सा है। फिर हमने रूल्स को ओबे करना है, फिर हमने अच्छा काम करना है या घर में कोई मदद करनी है तो उसके ऊपर आपको शाबाश मिलेगी या कुछ मिलेगा। और इसके अलावा हमें ये बताना कि पब्लिक प्लेस में कैसे बिहेव करना है। ठीक है, ये सब Socialization Practices के ज़रिए आता है।